Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए कितने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, आगे अब आपको किस तरह से अपनी तैयारी करनी होगी, ग्राउंड में क्या-क्या आपको अब अपनी रूपरेखा निर्धारित करनी होगी ताकि आप ग्राउंड को क्वालिफाई कर पाएँ। उसके बाद Himachal Pradesh public service commission आपका टेस्ट लेगा, उस टेस्ट को आप अच्छे से मेरिट में आने के लिए उत्तीर्ण कर देते हैं तो उसके बाद आपको हिमाचल प्रदेश में पुलिस कांस्टेबल के रूप में जो आपकी दावेदारी है वो काफ़ी मजबूत मानी जा सकती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आपको आगे अब तैयारी करनी है, साथ में आपको बताएंगे Himachal Pradesh public service commission Shimla की तरफ से भी एक नोटिफिकेशन जारी की गई है, उस नोटिफिकेशन में क्या कुछ नया निकल करके आया है। सबसे पहले हम आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में काफ़ी लंबे समय से बहुत से अभ्यर्थियों को इंतज़ार था कि आखिरकार हिमाचल प्रदेश में पुलिस की भर्ती होगी और उसमें एज रिलैक्सेशन भी दी जाएगी और भर्ती पूर्ण ट्रांसपेरेंट तरीके से होगी। तो दोनों चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इस भर्ती में देखिए जो कुल पद रहेंगे एक हज़ार अट्ठासी ये पद है और इसके लिए यदि हम आपको बता दें जो आवेदनों का आंकड़ा है, पिछले कल इसकी लास्ट डेट थी, आ, तो अभी देखिए इसमें एक लाख पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जिसमें यदि हम बात करें पुरुषों के लिए सात सौ आठ और महिला कांस्टेबल के तीन सौ अस्सी पद है। कुल मिलाकर के यदि हम यहाँ पर देखें तो एक हज़ार अट्ठासी पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया अब होगी। तो एक लाख पंद्रह हज़ार से निकल करके आपको देखिए एक हज़ार अट्ठासी में आना है। तो ये आपके पास ऐसा भी है कि कंपटीशन भी इसमें देखिए एक ह्यूज स्तर का उच्च स्तरीय आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि कंपटीशन है तो आप निकल नहीं सकते हैं। जो आगे हम आपको कुछ टिप्स देने वाले हैं, यदि उनका आप सही ढंग से पालन करेंगे तो हमारी टीम का ये अनुभव है। यदि आप पिछली कांस्टेबल की भर्ती देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से हमारी टीम ने कवरअप किया था। और उसके बाद जी I T का देख लीजिए, हज़ारों की संख्या में हमारे इस प्लेटफॉर्म से अभ्यर्थी निकल करके आगे बढ़े हैं। इसमें कोई आपको ज़्यादा खर्चा करने की भी आवश्यकता नहीं, आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ जो हमारे अनुभवी अध्यापक हैं उनके जो टिप्स हैं उनको आपको फॉलोअप करना है। देखिए सबसे पहला टिप्स आपके लिए क्या रहने वाला है, सुबह उठिए, अपनी दिनचर्या बनाइए। सबसे पहले आपको ग्राउंड जाना है, अपनी हेल्थ डाइट बनाइए जिसमें आप जो भी आपको खाने में अच्छी चीज़ें हल्की फुल्की डाइट लीजिए और आपको ग्राउंड ज्वाइन करना है। देखिए जब आप ग्राउंड कर पाएंगे तभी तो आप रिटर्न में पहुंच पाएंगे। लेकिन हमारी दिनचर्या, दिन रूप, हमारी जो रूपरेखा वो कैसे होनी चाहिए, सबसे पहले आपने मॉर्निंग पे ग्राउंड जाना है। शुरू में देखिए हल्के हल्के टारगेट सेट कीजिए कि आज मैं इतना दौड़ूंगा, उसके बाद इतना जंप करूंगा। धीरे धीरे देखिए जब आप रेगुलरली किसी चीज़ को प्रैक्टिस में लाते हैं तो आपकी एफिशिएंसी बढ़ती है और नो डाउट यदि आपकी एफिशिएंसी बढ़ गई तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक पाएगा। देखिए जो ये सारी बातें हम कहेंगे सारे अभ्यर्थी तो नहीं मानेंगे, कुछ अभ्यर्थी मानेंगे और निश्चित तौर पे उन्हें सफलता भी मिलेगी। उसके बाद आपने क्या करना है, आप अपने वापिस आप जब ग्राउंड से आएंगे उसके बाद फिर से आप अपना थोड़ा डाइट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। उसके बाद आपको क्या करना है, न्यूज़पेपर पढ़ना है।
देखिए, ऐसा नहीं होता है कि इसमें आपको Current Affairs के दो प्रश्न आएंगे या चार प्रश्न ही आएंगे। Current Affairs आपको इसलिए पढ़ने होते हैं ताकि आपको पता चल सके कि हमारे इस प्रदेश में, हमारे देश में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो व्यवस्था है उसमें क्या हो रहा है। इससे आपके दिमाग में एक विजन बनेगा। जब आपकी एक हैबिट बन जाएगी, आप किसी न्यूज़पेपर को रेगुलरली फॉलोअप कर रहे हैं, देखिए दो प्रश्न भी आएंगे तो किसी अभ्यर्थी के दो प्रश्न गलत हो जाएंगे, आपके दो प्रश्न सही हो जाएंगे, तो आप हज़ारों के जो आपकी कंपटीशन है, हज़ारों विद्यार्थियों में आप ऊपर चले जाएंगे। सिर्फ आपकी एक अच्छी हैबिट है, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। दूसरा आपको क्या करना है, अभी देखिए इनका जो सिलेबस है वो जारी नहीं हुआ है, लेकिन जहाँ तक हमारी टीम का भी मानना है इसके सिलेबस में क्या होने वाला है। देखिए मैथ इसमें रहेगा ही रहेगा, इंग्लिश इसमें रहेगी रहेगी, लैंग्वेज हिंदी इसमें रहेगी रहेगी। कंडक्टर की परीक्षा का हमारे पास अनुभव है, उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि उस परीक्षा का आयोजन भी Himachal Pradesh public service commission Shimla ने ही किया था। तो उसमें उन्होंने क्या किया था, डिपार्टमेंट जो कंडक्टर था उससे संबंधित जानकारियाँ मांग ली गई थी कि कंडक्टर की भर्ती के लिए क्या क्या उनकी जो वेबसाइट है, किस तरह के नियम है, किस तरह की टेक्नोलॉजी यूज होती है, सारी चीज़ें हमने कंपाइल करके एक बुक बना के दी, काफ़ी सक्सेस हुई। तो अभी हमारी टीम ने इसी ऑब्जर्वेशन के आधार पर जो इसका सिलेबस रहता है, जिसमें जीके है, मैथ है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, जनरल हिंदी है, उसको इंक्लूड किया गया। और साथ में हमारी टीम आप लोगों के लिए विशेष अध्ययन सामग्री लेकर आई है। पुलिस विभाग इतिहास तथा आंकड़ों के व्यापक विश्लेषण सहित इस बुक में सम्मिलित किया गया है। ऑनलाइन आपको Elite Study कोरोटिन पर ये बुक मिल जाएगी। आप अपने नज़दीकी शॉपकीपर को इस किताब का फोटो दिखाएंगे तो ये किताब भी आपको मिल जाएगी। यदि आपको किसी परीक्षा के लिए दो किताबें भी खरीदनी पड़ रही है तो मुझे नहीं लगता है कि आपके लिए कोई ज़्यादा खर्चे की बात होगी। तीन चार सौ तीन सौ रुपये में किताब आ जाती है, पाँच छः सौ रुपये में देखिए आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। इससे सरल तरीका आपको कोई और मिलने वाला नहीं है। देखिए इन किताबों को पढ़ने का क्या फ़ायदा होता है। इन किताबों को पढ़ने का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होता है कि आ, एक जब कोई किताब किसी प्रिंटेड फॉर्म में आ जाती है तो उसकी त्रुटिहीन बनाने का उसका शत प्रतिशत प्रयास रहता है। दूसरा, आपको एक जगह पे सारी अध्ययन सामग्री मिल जाती है। जब इन चीज़ों को आप अभी से प्रैक्टिस में लाना शुरू कर देंगे, डे की एक्टिविटी है आपकी, ठीक है, तो आपको ये सारी चीज़ें करनी है, इस बुक को पढ़ना है अच्छे से। इसके साथ में हमारी टीम के ही एक टेन ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी आते हैं जिसमें मॉक टेस्ट भी सम्मिलित किए गया है, उसको भी आप लोग रख लीजिएगा अपने पास। Website Elite Study co dot in पर आपको मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, डे एक्टिविटीज़ में आपको ये बुक पढ़नी है, न्यूज़पेपर पढ़ना है। उसके बाद आपको थोड़ा रेस्ट करना है। शाम के टाइम देखिए दो से तीन या तीन से चार बजे के बीच में आप रेस्ट कीजिएगा। चार बजे आप फिर ग्राउंड निकल जाइएगा। चार से साढ़े पाँच, एक डेढ़ घंटे का आपको शाम को फिर से प्रैक्टिस करनी है। आप देखिए यदि आप इस दिनचर्या को फॉलो करते हैं आपको कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि धीरे धीरे बढ़ना है। आपके पास अभी भी समय है, हो सकता है अभी दस पंद्रह दिनों का समय आपको और मिल जाए ग्राउंड के लिए। ग्राउंड जल्दी इस भर्ती प्रक्रिया का आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए HPPSC Shimla की तरफ से आवेदन ले लिए गए हैं। डाटा अब कंसर्निंग डिपार्टमेंट को दे दिया जाएगा, वो अपनी एक रूपरेखा बनाएंगे और महीना भर आपका इसका सारा ग्राउंड ग्राउंड की पूरी प्रोसेस कंप्लीट होकर फिर आपको रिटन टेस्ट के लिए जुड़ना है। उस टाइम तो हम आप लोगों के लिए निःशुल्क में बिना किसी शुल्क के साथ में हमारी टीम आप लोगों के लिए क्लासेस भी अरेंज कर रही है। हर वर्ष हम क्लासेस अरेंज करते हैं।
अच्छे अच्छे आपको टिप्स देंगे, फिर आपको आगे बढ़ना होगा। तो इस चीज़ को यदि आप फॉलोअप करेंगे तो निश्चित तौर पे आप हिमाचल प्रदेश में जो काफ़ी लंबे समय से आपने पुलिस भर्ती के लिए इंतज़ार किया है तो उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं। साथ में हम आपको बता दें HPPSC Shimla की तरफ से एक एडवर्टीज़मेंट जारी की गई है, जिसमें देखिए जो ये वैकेंसीज थी होमगार्ड से संबंधित, इसमें एक त्रुटि हो गई थी। तो यहाँ पे कहा गया है कि जो एज का क्राइटेरिया है एक एक दो हज़ार उन्नीस से कंसीडर किया जाएगा। आ, इसके लिए होमगार्ड के लिए जो आयु सीमा है बीस से उनतीस वर्ष रहती है। गलती से इनकी पिछले एडवर्टीज़मेंट में अठारह टू उनतीस हो गया था, तो इसमें देखिए अठारह वर्ष कंसीडर नहीं होगा, बीस वर्ष से ऊपर के ही अभ्यर्थियों को कंसीडर किया जाएगा। आप नियमित रूप से पढ़ते रहिएगा और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much.